उत्तर प्रदेश के Aligarh से एक अजीबोगरीब मामला सामने आया है, जहां मवेशियों की हड्डियों से और चर्बियों से मुर्गी दाने बनाने का ये पूरा मामला है। Aligarh में दिल्ली गेट थाना इलाके में चरख वालान चौराहे के पास कबाड़ के गोदाम की आड़ में मवेशियों की हड्डी और चर्बी की पिसाई कर मुर्गी दाना बनाने का ये आरोप लगा है। लोगों का ये कहना है कि गोदाम सालों से ऐसे ही चल रहा है। रोजाना इतनी बदबू आती है कि लोगों का जीना दुर्भर है। कई बार प्रशासनिक अधिकारियों को अवगत भी करवाया गया, लेकिन आज तक कोई कार्रवाई और सुनवाई नहीं हुई।
आज मैं Aligarh के थाना दिल्ली गेट क्षेत्र में हूं, जहां पर कि एक गोदाम चल रहा है जिसके अंदर हड्डियों को पीस कर पाउडर बनाया जाता है, जिसको कई जगह पर यूज़ किया जाता है, मुर्गी दाने जिस तरीके से बनते हैं। और मैं आपको आज मैं उस जगह को दिखाता हूं जहां पर इस तरीके का मामला हो रहा है। सबसे पहले मैं आपको ये दिखाऊंगा कि यहां पर सब स्टार्टिंग में जिस तरीके से यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कबाड़े का पूरा मंजर बना रखा है और इसके बाद इसमें एक अंदर गोदाम बना रखा है जिसके अंदर सारा इस तरह का मलबा भर रखा है और ये लगातार इसके लिए कब सारी अधिकारियों को इसकी डिटेल दी गई है, लेकिन अभी तक इसके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं है। अभी ये भी मिली है कि इससे पहले भी अधिकारियों को इसकी पूरी जानकारी दी गई थी, लेकिन इसके ऊपर कोई आज तक कार्रवाई नहीं हुई है और ये 10-12 साल से लगातार चल रहा है। मैं आपको कुछ कवरेज और दिखा, दिखा देता हूँ जहाँ पर ये बदबू बहुत बुरी तरह से फैली हुई है, जिसमें हम खुद दम दम घुट रहा है, इस तरीके से बदबू यहाँ पर है। और मैं आपको दिखा दूँ, ये है गोदाम, ये गोदाम का गेट है और इसके बराबर में आप देख देख सकते हैं ये जिस तरीके से हड्डियों के टुकड़े पड़े हुए हैं। और ये देखिए, ये हड्डी जो पशु पशुओं के जो सिर और धड़ वगैरह होते हैं वो सारा सारा इस तरीके का ये मलबा यहाँ पर पड़ा हुआ है। इसके लिए मैंने आज सुबह city magistrate, ADM city, DM सभी के लिए और यहाँ तक के जो <clears throat> थाना दिल्ली गेट एसओ हैं उन तक को जानकारी दी, लेकिन किसी के द्वारा अभी तक कोई जानकारी आगे की कोई कार्रवाई नहीं की गई है। मलबा जो भरा हुआ है ये है हड्डियों का चूरा, इसको पीस कर ये मुर्गी दाना बनाते हैं और ये जो कि ऑथराइज नहीं है, ये योगी शासन है। योगी शासन में इस तरीके का कोई भी कृत्य नहीं किया जाता किया जा सकता और इसके लिए अधिकारियों के पहले से ही आदेश दे रखे हैं योगी सरकार में कि इस तरीके से कोई भी फैक्ट्री और ना ही कोई गोदाम ऐसा चल सकता है। लेकिन यहाँ पर अभी तक आज तक कोई भी अधिकारी ने कार्रवाई नहीं की है। Aligarh से जितेंद्र गुप्ता की रिपोर्ट।